दोस्तों नमस्कार, मैं Rajnish Kumar PVR aqua culture farm से। कैसी है मेरी PVR Aqua फैमिली? आपका इतना प्यार मिल रहा है, day by day PVR aqua family size increase होती जा रही है और मेरे रीजन में भी, वेस्टर्न यूपी, नॉर्थ इंडिया में भी धीरे धीरे लोगों को समझ में आ रहा है एक्वाकल्चर की इम्पोर्टेंस, fish farming. और डे बाय डे आपकी जो लैंड एक्विजिशन कह सकते हैं या टेक्नोलॉजी का आपका फैलना, स्प्रेड होना, लोगों अलग अलग, कोई बायोफ्लॉक में इंटरेस्टेड, कोई आरएएस में, कोई पॉन्ड फार्मिंग में, कोई सीड बैंक बना रहा है, कोई नर्सरी मैनेजमेंट कर रहा है, तो लोगों को अवेयरनेस बढ़ रही है और वो लोग बाग कंपैरिजन कर रहे हैं नॉर्मल ट्रेडिशनल फार्मिंग से एक्वा फार्मिंग का, तो उसमें उन्हें बेनिफिट्स नज़र आ रहे हैं। पैरेलली गवर्नमेंट का PMMSY के माध्यम से इतना बड़ा फोकस, इतना बड़ा ड्राइव है, तो वो समझ रहे हैं कि इस इंडस्ट्री में अगर गवर्नमेंट भी फोकस कर रही है तो कुछ विज़न है जो फार्मर्स की इनकम डबल कर सकते हैं, एंटरप्रेन्योर्स डेवलप हो सकते हैं, डिमांड सप्लाई मिनिमाइज हो सकती है। तो day by day aquaculture grow कर रहा है और आने वाले 10-20 साल ये फ्लोरिश होता रहेगा। दोस्तों FAQ की सीरीज कंटिन्यू रखते हुए आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं अगेन 5-6 बड़े ही यूनिक क्वेश्चंस जो किसान भाई कंटिन्यूस पूछते रहते हैं मेरी पी फैमिली के मेंबर्स, और जो भी क्वेरीज करते हैं ये मैं मुझे पता है वो काफ़ी होप के साथ ही उसे लिखते हैं कि जो उन्होंने क्वेरीज पूछी है उनका आंसर उसका मिल जाएगा। मैं उन्हें तो आंसर तभी रिवर्ट कर ही देता हूँ। ज़्यादातर मैं हमेशा अर्ली मॉर्निंग में जो येस्टरडे के जितने कमेंट्स रहते हैं, मेरा टारगेट रहता है फर्स्ट कि उन्हें वेकअप के बाद एकदम उन्हें अपडेट कर दिया जाए। तो इस वीडियो में आगे हम कुछ आज जो क्वेरीज हमने कंबाइन की है उसी को मैं आपके सामने साथ शेयर करता हूँ। एक मेरे भाई ने क्वेरी पूछी है कि सर जो लोन fish farming के लिए लोन लेंगे उस पर इंटरेस्ट कितना लगेगा। दोस्तों ये बैंक टू बैंक डिपेंड करेगा <laughs> और ये अभी आज की युग में क्या हो रहा है कि ये डिपेंड जो इंटरेस्ट है ना वो आपका अमाउंट पे भी डिपेंड करने लगा है कि आप क्या अमाउंट का लोन ले रहे हैं। इंटरेस्ट बैंकों का बैंक टू बैंक और अमाउंट पे वेरी कर रहा है। तो आप ये देखिए कि आप कौन सा प्रोजेक्ट बना रहे हैं। आप एक अच्छे सीए हायर कीजिए, उस सीए से अच्छी एक डीपीआर डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनवाइए, फिर वो बैंक को आप पेश कीजिए कि हम ये प्रोजेक्ट लगाना चाह रहे हैं, ये हमारा कोलेट्रल है, ये डॉक्यूमेंट्स है, हमारे पास इतना अनुभव है मछली पालने का और हम इस पर लोन लेना चाहते हैं। तो इसके कोई फिक्स डेफिनेट आंसर नहीं है कि वो क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा। एक भाई ने क्वेरी की कि सर kcc का क्या रोल है। kisan credit card जैसे नॉर्मल हम एग्रीकल्चर के लिए बनते थे, अभी fish farming के लिए भी गवर्नमेंट का बहुत बड़ा फोकस है कि kcc बनाया जाए fish farming के लिए भी, और fish farming के सारे वर्टिकल्स के लिए, वो आपका मछली पकड़ने वाला हो जो मछुआरा कह सकते हैं, चाहे वो नेट ले रहा हो, चाहे वो रिटेलर बेच रहा हो, मछली रिटेलर हो, फिश फार्मर हो, आप फीड ले, सीड ले, मेडिसिन ले, और उसमें 1.6 लाख तक तो आपको कोई कोलेट्रल नहीं देना है, उसके अबाव वैल्यू पे कोलेट्रल देना और मैक्सिमम कैपिंग तीन लाख की है पर फार्मर kcc फॉर एक्वाकल्चर। और ये आपको जो बैंक है, बैंक आपसे एक डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी डीएलसी बोलते हैं, उनका एक स्केल ऑफ फाइनेंस होता है, वो हर डिस्ट्रिक्ट में अवेलेबल होगा। जो मीटिंग होगी वो चेयर्ड बाय वहाँ के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट द्वारा होगी और उसमें सब एग्रीकल्चर वाले, एक्वाकल्चर वाले, सारे डिपार्टमेंट्स, नाबार्ड वाले और वहाँ का जो लीड बैंक होगा, सब उस कमेटी के मेंबर्स रहते हैं। तो वो एक स्केल ऑफ फाइनेंस के माध्यम से आपको बताएंगे कि आपका, आपने जिस टेक्नोलॉजी में आप kcc अप्लाई करना चाहते हैं, आप केवल मछली बेचने के लिए लेना चाहते हैं, तो उन्होंने एक फिक्स वैल्यू डिसाइड की हुई है कि जो मछली बेच रहा है रिटेलर है, उसके लिए इतनी अमाउंट की kcc बननी चाहिए। <coughs> तीस, <coughs> तीसरी एक हमारी भाई ने क्वेरी लिखी कि सर मछलियाँ कितने दिन तक जीवित रह सकती हैं विदाउट खाना। तो दोस्तों इसमें विदाउट खाना तो हम, मैं सम, जो मैं समझ पा रहा हूँ विदाउट कॉमर्शियल फीड या विदाउट जो हम फीड प्रोवाइड कराते हैं। तो जो बड़े बड़े रिजर्वायर रहते हैं वहाँ तो कोई खाना खिलाता नहीं, मछलियाँ जीवित रहती हैं। ये डिपेंड करेगा कि वो कितना फर्टाइल है, क्या उसमें प्लांकटन लेवल है। तो ये मछलियाँ तो जैसे कि अगर आप वो ग्रोथ नहीं लेंगी, ग्रोथ नहीं लेंगी, उनकी एज बढ़ती रहेगी, लेकिन उनकी मोर्टेलिटी भी नहीं होगी ड्यू टू फीडिंग ओनली। तो अगर आपको एक कॉमर्शियल प्रोडक्शन करना है तो आपको फीडिंग कराना है और आपको नो फीडिंग जोन में नहीं सोचना है। एक भाई ने क्वेरी की है फॉल्स नेटिंग। फॉल्स नेटिंग पे भाई मैंने एक वीडियो भी पूरी शेयर की हुई है, लेकिन मैं आपको शेयर करना चाहूँगा। फॉल्स नेटिंग का सिंपल मतलब है, जब हम स्कूल में पढ़ते थे ट्रू और फॉल्स क्या होते हैं, तो फॉल्स का सिंपल रूल कि आपने अपनी वाटर बॉडी में मछलियों को बताना है कि हम नेटिंग कर रहे हैं और एक्चुअल में नेटिंग नहीं करनी है। तो आप एक रोप ले लीजिए, जितनी भी विड्थ है आपकी वाटर बॉडी की, और उसमें कुछ ब्रिक्स बांध के पानी में हमें टर्बुलेंस क्रिएट करनी है। पानी का जो बॉटम था, स्लज थी जो वाटर बॉडी की, वहां पे आपने टर्बुलेंस क्रिएट कर दी, जिससे कि जो भी वहां पे गैसेज इकट्ठी हुई थी वो सब रिलीज हो गई। तो ये फॉल्स नेटिंग का मतलब है। एक भाई ने क्वेरी लिखी कि हम ये कैसे चेक करें कि जो हमने सिंकिंग फीड खिलाया वो मछलियों ने खाया है नहीं खाया है। तो सिंपल रूल है, आप उसके लिए फिक्स लो सिंकिंग फीड के लिए फिक्स लोकेशन कर दीजिए अपनी वाटर बॉडी में, और आप दो तीन दिन बाद एक बार वहाँ डुबकी लगा के देख लीजिए, अगर वहाँ फीड अवेलेबल है तो नहीं खा रही है। अन्यथा आप टब भी ले सकते हैं, जो बाथ टब्स रहते हैं वो मार्केट से परचेज कर लीजिए, उसके अंदर सिंकिंग फीड रख दीजिए, उसको डिप कर दीजिए। जब उसमें वेट रहेगा, बायोमास रहेगा तो टब डिप हो जाएगा, और जब मछलियाँ वहाँ पे आके सारा खाना इंटेक कर लेंगी तो टब फ्लोट हो जाएगा, क्योंकि वो प्लास्टिक का है। तो आइए अलग अलग मेथड्स आप देख सकते हैं कि सिंकिंग फीड खाया है मछलियों ने, नहीं खाया है। <coughs> मछ एक भाई की क्वेरी थी कि क्या खाने स्पेसिफिक मछलियाँ होती हैं कि ये मछलियाँ फ्लोटिंग ही खाएगी, ये सिंकिंग ही खाएगी, नहीं, ऐसा नहीं होता है। हर मछली फ्लोटिंग सिंकिंग दोनों खा सकती है, लेकिन अलग अलग खाने की अलग अलग मेरिट्स और डीमेरिट्स हैं। फ्लोटिंग खाने का फ़ायदा क्या है कि आपको उसमें वेस्टेज पता चल जाएगा, ओवर फीडिंग तो नहीं हो रही है, आपका खाना वेस्ट ना हो, क्योंकि आपने अगर ओवर फीडिंग कराई है या अनईटन फीड रह गया वो भी आपका अमोनिया बनाएगा। सिंकिंग फीड में हम ये नहीं देख सकते। Sinking feed comparatively to cheap होता है आपका फ्लोटिंग फीड से। फ्लोटिंग फीड में एक्सक्लूडर लगा रहता है और उस वो विदाउट वो केवल पैलेट मशीन का होता है। तो हर खाने का एक मेरिट है, एक डीमेरिट है। एक भाई ने क्वेरी पूछी है कि जो <coughs> जो हमारी फिशेज है, तो अगर हम उनको केवल होममेड फीड खिलाएं तो वो कितने दिन में बड़ी होंगी। दोस्तों, जब खाना नहीं होता था, मेरा बहुत बार मैंने कई वीडियो भी फार्म मेड फीड पे भी एक बनाई है, तो लोग बाग अभी भी आप जाएंगे तो लोग बाग डोर और एमओसी ही खिला रहे हैं, लेकिन उसका सिंपल आप अर्थमेटिक कैलकुलेशन कीजिए। सिंपल मैं बताना चाहूँगा, आप ये देखिए जो आपने लैंड आपने लीज पे ली है, चाहे आपकी लैंड अपनी है, उसकी कॉस्टिंग क्या है। आप ये देखिए, आपको कॉमर्शियल प्रोडक्शन में आपको एज ए बिजनेस देखना है या आज आपको एज ए पार्ट टाइम काम करना है, उसके हिसाब से आप फीड कॉस्ट को कैलकुलेट कीजिए, क्योंकि ये पूरा एक्वा फार्मिंग एक ऑपरेशनल कॉस्ट सेंट्रिक बिजनेस है और जिसकी ऑपरेशनल कॉस्ट या वर्किंग कॉस्ट में सत्तर प्रतिशत फीड कॉस्ट है। दोस्तों, बने रहें अपने PVR Aqua YouTube channel पर और जानते रहें मछली से छोटी से छोटी रिलेटेड छोटी से छोटी बातें। धन्यवाद।